अध्यक्षिक ओधिया इस सदन के कई समानी स्वश्चों ने आपने विशार व्यक्ट किये हैं मैं उन सारे सदस्चियों का मैं आपके नाम का भी उल्ले करना चाहूंगा त्री दिपेंद्र हुड़ा, त्री किरीट स्वऐया, त्री बेडु गोपाल, त्री सोगत्राय, यम राजिश, विस्टर भर्तिहरी महताब, त्री अरविंद सावन, त्री मुलायम शिंग्यों, त्री मुरली मुहंजी, त्री यम राज मुहंडेड़ी, त्री अरुण कुमा जनाब तारीक अनवर, त्री भगवन सिंग्मान, त्री चंदू शिंग्माजरा, त्री राजेश, त्री जय प्रकाश यादो, त्री हरिशन्ड मीना, त्री कौशलंद्र, जनाब ईह हमत सहब, जैसे कई सम्मानी सरक्तियों ने अपने विशार यहां व्यक्त किये हैं, और सब ने कल की जो घटना हुई है, उस पर दुख व्यक्त किया है, और उस घटना को बहुत ही दुरभागे पूर्ण बतलाया है, और जितने भी सम्मानी सरक्तियों ने अपने विशार व्यक्त किये हैं, उन्होंने गजेंदर सिंग के परिवार के प्रति भी अपनी संबेदना व अंत्री जी की तरफ से पुरे भारत सरकार की तरफ से भी उस परिवार के प्रति संबेदना व्यक्त करता हूँ, घटना बहुत ही दुरभागे पूर्ण है, बहुत ही शर्वनाक है, मैं उन सम्मानी सरस्यों के प्रति भी आभार व्यक्त करना चाहता हूँ, जिन्होंने साइज करना नहीं चाहता हूं मैं चाहता हूं कि जो घटना घटित हुई है उस संबंध में जानकारी पहले एक बार सदन के समक्ष रख दूं और उसके बाद जिन सम्मानी सदस्यों ने जो कुछ भी कहा है बहुत ही संचेप में उस पर मैं अपने विशार व्यक्त करने की रई दिल्ली में आयोजित एक परदर्सम रईली के दौरान राजस्थान से आए एक व्यक्ति स्री गजंदर सिंग की मृत्य हुई निश्चित रूप से घटना बहुत ही दरभागे पूंड है दिल्ली पुलिस द्वारा दी गई सूचना के अंसार दौसा राजस्थान के निवासी स्री गजंदर सिंग रैली अस्थल पर अपने हाथ में एक जाडू लेकर पेड़ पर चड़ गए तथा उन्होंने कपड़े का एक सिरा अपने गले में तथा दूसरा सिरा पेड़ की डाल से बाढ़ लिया पुलिस कर्मियों ने ततकाल इस घटना की जानकारी नियंतरन कक्ष को दी तथा एक लंबी सीड़ी युक्त फायर विरगड़ वाहन को बुलाया ताकि पेड़ की उची डाली पर वैठे इस व्यक्ति को बचाया जा सके पुलिस ने नीचे मवजूद लोगों से भी ताली बजाने और नारे बाजी रोकने का बार बार अनरोद किया जिससे उस व्यक्ति स्री गजंदर सिंग को उत्तेजित होने से रोका जा सके आइसे मामलों में वह व्यक्ति जो इस तरह की इक्स्ट्रीम एक्ट अरिवादी क्रिया करने की कोशिस करता है उसे बहुत ही चतुराई से बात चीत करके उसको इनगेज रखा जाता है उसे व्यस्ट किया जाता है जबकि इसके विपरी इस मामले में भीडने, ताली बजाना, सोर बजाना यह सिलसला जारी रखा किन कारणों से यह मृत्तु की दुरखटना घटी है इसकी जांच, अब्जेक्श को हो दिया, की जा रही है उस दौरान रैली में सामिल हुए कुछ लोग पेड़ पर चड़ गये, तथा उसे खोल दिया, जो एक सिरा कपड़े का बरहा हुआ थो, उसे खोल दिया, इस प्रक्रिया में वह व्यक्ति नीशे गे पड़ा, उसे एक पुलिस वाहन में, राम मनोहर लोहिया हास्पीटर ले जाया गया, यहां उसे मृत घोचित कर दिया गया, जैसा मैंने पहले कहा था ध्यक्षम हो दिया, यह घटना बहुत ही दुखद है, हरदय विदा रख है, दुरभाग के पूंड है, भारतिये दंड संगिता की धारा 306, 186, 34 के अंतरगत, संसट मार्ग पुलिस थाना में, एक यफाईयार संख्या 95, आबली 2015, दर्ज की गई है, इस मामले को अपराद साखा, क्राइम ब्रांज को अग्रिन जाच हेत, अस्थानतर्ज किया जा चुका है, मैंने पुलिस आयुक दिल्ली को इस मामले की पूरी जाच करने का, समय बद्ध जाच करने का अंदर देश द सरकार की तरफ से संबेद नाउजक्त करना चाहता हूँ, मैं कुछ सम्मानित सरस्चु के द्वारा जो विशार जख्त किये गए हैं, उसकी यहाँ पर मैं चर्चा करना चाहूँगा, तो इपेंदर जी हुड़ा, इन्हों ने कहा, कि जब इस समय सरकार थी, यूपिय की सरक उसमें बहुत सारे कलम उठाए गए, मैं यह मानता हूँ, अठ्यक्ष महुदिया, कोई भी सरकार हो, कोई सरकार यह दावा नहीं करेगी कि हमारी सरकार एंटी फार्मर है, सारी सरकारे यही दावा करती हैं कि हम प्रो फार्मर हैं, और मैं स्री मुलाइम सिंग्य यादों न के संबन्हें करना शायए, ताकि किसानों को इस बढ़ाली के हाला座 से कैसे उबारा जा सके, यह भी तो कहा उन्होंने, कि जब तक इस हिंडुस्तान का किसान धनमान नहीं होगा, तक हमारा ये हिंडुस्तान भी किसी भी सूरत में धनमान नहीं हो सकता है, अध्यक्ष महु पूरे सदन को इस बात की जानकारी है कि उस दौरान अग्रिकल्चर का कांट्रिबूशन पूरे जीडिपी में 55% हुआ करता था आज जब 58% पूरी तरह से क्रिशी पर आधारित है अब उसका कांट्रिबूशन केबल 14% रह गया है मैं चाहूंगा कि इस संबन्ध में भी हमको विशार करना चाहिए कि इतनी बड़ी पूरे संथ 58% का कांट्रिबूशन जीडिपी में मात्र 14% क्यों रह गया है अथवा वो क्यों घटता जा रहा है लगा था और 58% पूरे संथ की टोटल नेशनल इंकम में अर्निंग कांट्रि गया है और आज 50 50 51 से लेकर आज हालात अभी आज भी हालात ऐसे बड़े हुए हैं कि 60% पापुलेशन को आज फूड शेक्योर्टी के उपर निर्वर रहना पड़ा है 50% तो क्या आदे कि जानकारी तर्थों की यह आप बोलना हो बोल दीजेगा लेकि अब मैं यह नहीं कह रहा हूं कि आप एंटी फार्मर हैं हम प्रो फार्मर होने का दावा कर रहे हैं ऐसा नहीं कर रहे हैं जैसा कि आप दावा कर रहे हैं कि आपने भी किसानों की हालत को सुखारने के लिए गाउं की हालात को सुखारने के लिए आपने प्रत्न किया है बुलाइम सिंग्जी ने भी कहा उत्तर प्रदेश में भी इस संकट की घड़ी में किसानों को क्या राहत दी गई है उन्हें कौन कौन सी सुब्धाय मोहिया कराई यही इसकी भी चर्शा की लेकिन इस हकीकत को उन्हों ने स्विकार किया कि सब कुछ किये जाने के बावजूद भी लगातार उत्तर प्रदीश में आत्महत्या की घटनाएं हो रही है यह मुलाइम सिंग्जी ने स्प्रेम स्विकार किया यह सब सारे भी से सदन के सामने इसले में रख रहा हूं कि हम सब को इस पर गंभीरता पुर प्रदेश की साथ फीश्डी से अधिक आवारी को खाद्य सुरक्षा फूर्ड शक्योटी के उपर निर्भर रहना पड़ रहा है यहां तक कि फूर्ड शक्योटी का प्रस्णा है अज्यक्ष महुर्या मैं सदन को आस्वस्त करना चाहता हूं और सम्भूत सदन को इस बाद सुरक्षा के सवाल पर किसी भी प्रकार का समझोता करने को तैयार नहीं है यह प्रयक्त जो हमारी सरकार के द्वारा हुआ है तो मैं अब हमारी बात यह समझ में नहीं आती है ध्यक्ष में हो दिया कि हम किसको प्रो फार्मर का है किसको एंटी फार्मर का है इसलिए मैं यही अब बंध होना चाहिए पक्ष को और प्रचिपक्ष को बैच कर इस पर गंभीरता पुर्बक रिशार करना चाहिए क्या सरदर एक संप्लांग सरकार का भी होना चाहिए इस पर विपक्ष के द्वारा भी अत्वा देश के अन्ने भी वरगों से भागों से जो भी सुझाव प्राप्त होंगे हमारी सरकार उसका स्वागत करेगी अब यह भी एक बिड़ंबना है अध्यक्ष वो हो या कि हमारे डेश की प्रॉड़क्टिविटी जो माने जाने डेश हैं दुनिया के उनमें सबसे कम है आज भी भारत की जबकि इतने वरस हो गया आजादी हासिल किये हुए इतने वरसों से हम पापलर गॉर्मेंट इस डेश की जंता इस डेश को दे रही है फिर भी हम नहीं कर पाएं लेकिन हाल फिलहाल हाल फिलहाल कुछ हमारी सरकार ने कदम उठाए है स्वायल हेल्थ कार्ड है आ रहे हैं आ रहे हैं आ रहे हैं मैं बोलूगा बोलूगा उस पर भी बोलूगा उस पर भी बोलूगा स्वायल हेल्थ काई हमारी सरकार ने जारी किये हैं और हम लोगों ने एक योजना बना रखी है कि कम हुई है हम चाहते हैं कि किसान पर ड्राप मोर क्राप इस सिस्टम को जो है एडाप्ट करें पर एक एक बूद पानी का उपयोग होना चाहिए किसान की खेट की प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए ये हमारी कोशी से स्वायल हेल्थ कार जारी किया है सदन को इस बात की भी जानकारी है कि 24 बाई सेबर अबी अबी नौदस महीने हुए है अब आप यह प्लीज वेज़े आप यह तो इस चलेगा मैंने मैं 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 अध्यक्स्म हो जा है च्छमा कीजिए च्छमा कीजिएगा च्छमा कीजिएगा मैंने आपको एंटी फार्मर नहीं कहा है है हमारी एप्रोच पूरी तरह से पास्टिम है किसी का कुछ नहीं का है किसी को नहीं का है कुछ प्रश्च की बात तो कर रहा हूं एक्षन की आपको कर रहा हूं प्रशुन्य के समय को घबडा है। आ रहा हूँ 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 अपने स्टेटमेंट में अस्पस्ट कर दिया है जैक्ष महुलिया की पुलिस का क्या रोल रहा है और यदी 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 कोई यदी कोई सदन का समानी सदस कोई क्लारिफिकेशन चाहेगा तो अब एक क्लारिफिकेशन भी देने को तैयार हूँ लेकिन एक बार मेरी बात तो सुन लिए जैसे धैर पुर्वक मैंने आप सब की बात सुनी है वैसे आप भी तो मेरी बात सुनी है उसके बाद किसी क्लारिफिकेशन की आवश्यक्ता होगी तो क्लारिफिकेशन भी देने को मैं तैयार हूँ मैंने ये कहा कि जक्ष मोदिया हमारी गौवर्मेंट ने एक स्वायल हेल्थ कार्ड भी जारी किया है ताकि सभी किसान अपनी जो स्वायल है उसके खेट की उसकी जाच करा सकें और और इसके अत्रिक्ट इसके अत्रिक्ट हम अपनी उस योजना को भी क्रियाडविक करना चाहते हैं ताकि इस देश की गावों को भी 24 बाई 7 बिजली की सुबधा जो है महिया हो सके और सीडर को अलग करने के लिए हम लोगों ने ग्राम जोती योजना भी हम लोगों ने कहा है गावों के हालात को सुधारने के लिए इन्फराइस्ट्रक्षर डवलेप्मेंट होना चाहिए रोड कर्यक्टिविटी बढ़नी चाहिए यह सब सारे सैसले हमारी सरकार ने हाल फिलहाल 9-10 बहीनों के अंदर ही हमने किये हैं इतना ही नहीं मैं जानता हूँ केवल खेती की आमदनी के माध्यम से किसानों की माली हालत को सुधारना चाहते हैं आर्थिक सिद्कों सुधारना चाहते हैं तो यही एक रास्ता है कि उनके जो बेरोजगार बच्चे है उन बच्चों को भी, कोई न कोई, उनके पास ऐसा स्किल होना चाहिए, उनके अंदर स्किल डवलप किया जाना चाहिए, ताकि उनके हाथों को रुजगार मिल सके, इसलिए स्किल डवलप्पन का सलसला भी, हमारी सरकार ने तेजी से प्रारम्ब किया है, हास्पीटल, हास्प तक सभी गाम पंचायतों में सभी गामों तक यस्तुविधा मिल सके यह हमारी कोशिश है। दिपेंदर जी ने यह जानना चाहा है कि कर्ज माफी के बारे में आप क्या सोच रहे हैं। और इन्होंने दावा किया है, इन्होंने दावा किया है कि जब इनकी सरकार थी, तो उस समय इन्होंने किसानों का कर्ज माफ किया था, अज्यक्त, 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 लेकिन, मेरे पास, पहली बात तो मैं यह कहना चाहता हूँ, कब माफ हुआ था, कि और देख मोजा मैं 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 उस्सी एजी की रिपोर्ट का भी हवाला देना शाहता हूं यहां पर कि और अ कई और देख में परस्वाब तो प्रफॉर्मात अवाइब टाइब वर्ण प्रफॉर्द गॉर्स्वाब तो भाहता हूं पॉर्ण टॉपर्ट चर्डैन पर कार्ज वर्ण तो स्थाथ तर हैं पर तो टोटल 90,576 पार्मर एकाउंट्स इन 715 ब्रांचे जा बैंक इन 92 डिस्टिक्ट अब पूरी पूर्ट नहीं है चुनावी भाफन नहीं है चमा कीजिएगा जा यह सुनना चाहते हैं क्या किया ओ आप अप्ले कर में विल्द बैसे लुका थे जिदे कर थेुए जिना थेुट्चा थे लुकार थे जिदो आपने विल्द कोन थेुट्चा थे जिल्द फिर। यहां पर मात्री इतना ही उल्ले करके मैं अपनी गास को समस्तमाप्त करना चाहता हूं और मैं अध्यक्स मोदया सदन को इस बात की भी बेजानकारी देना चाहता हूं कि पहले किसानों की सब्सक्राइब यजि 50% इसका लास होता था सब कंपंसेशन किसानों को दिया जाता था लेकिन पहली बार हमारी सरकार ने हमारे प्रधानमंत्री ने यस डियारेफ और यंडियारस के जो नारप्स होते हैं उसको कम किया है उसमें सुधार किया है जो पहले 50% लास पर कंपंसेशन मिला करता था उसको घटा कर 33% करने का हम लोगों ने काम किया है ताकि देश के अधिक्तम किसानों को इस कंपंसेशन का लाब मिल सके इतना ही नहीं पहले जितना कंपंसेशन किसानों को मिलता था उसे बढ़ा कर हमारी सरकार ने धेड़ गुना करने का काम किया है और मैं देश के किसानों को अपनी सरकार की तरब से आश्वस्त करना चाहता हूं आपील करना चाहता हूं कि ऐसी संकट की खड़ी में हमारी भारस सरकार पूरी तरह से हिंदुस्तिन के किसानों के साथ खड़ी है लेकिन मैं राज्य सरकारों से भी अपेल करना चाहता हूँ कि ऐसी संक्ट की घड़ी में आईसी संक्ट की घड़ी में फारी तोर पर कितनी भी राहत महया कराई जा सकती है हमारी सरकार वह राहत महया कराने के लिए तयार है मैं यहावी सदन को अपनी तरफ से आस्वस्त करना चाहता हूँ इसके इसके अत्रिक मैं सदन को यहावी आस्वस्त करता हूँ पूरी जहाँ जाँ पूप पूप खड़ गे जी करने के बाद आप पूछ लिए मेरे कांकूड करने के बाद आप पूछ लिए अध्यक्ष महुरिया की इजाज़त होगी तो मैं निश्यत रूप से उसका जवाब मैं आपको देना चाहूंगा अध्यक्ष महुरिया एक सम्मानी सरस्त ने कहा है कि पूलिस पर क्या कारवाई की गे मैंने इस बात की जानकारी दे दी है कि पूलिस ने किस परकार की भूमिका वहाँ पर नर्वाग की है कई सम्मानी सरस्त ने कहा है कि मिल जूलकर इस आमस्या का समाना निकाला जाना चाहिए हम उनकी बात से पूरी तरसे सहमत हैं और विपक्ष का हम हर परकार का सहयोग चाहेंगे ताकि किसानों की जो बदहाली है इस देश की उस बदहाली से इस देश के किसानों को निजाद दिलाई आ सके और गाओं की और किसान की दोनों की हालात में एक बदलाव लाया जा सके यह हमारी सरकार की यह कोशिश होगी इतना ही कहते हुए अध्यक्ष्मोरिया बहुत बहुत धन्दबाब को इसमानी करते हैं